हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल Shail ki rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं एक नई रेसिपी, तो वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और पसंद आए फ्रेंड्स तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं।
आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स चावल दाल का बेहतरीन ब्रेकफास्ट। इसे dhuska कहा जाता है, हमारे यहाँ तो इसे इसी नाम से बोला जाता है और इसे बनाना बहुत ही इजी है, बहुत ही कम टाइम में बन जाता है। और आप इसे अचार के साथ, आलू की सब्ज़ी के साथ, चटनी के साथ, किसी के साथ भी खाएं, ये बहुत परफेक्ट जाता है। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो जब भी घर में गेहूं का आटा ना हो तो एक बार आप ज़रूर इसे ब्रेकफास्ट में बनाएं, ये बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। इसमें ज़्यादा कुछ सामान नहीं लगता, ये बहुत ही कम सामान में बनकर तैयार हो जाता है और इसे कोई भी आराम से बना लेगा। और ये बहुत ही मुलायम बनता है, बस इसका माप सही रहना चाहिए। आप माप सही रखेंगे तो ये एकदम मुलायम बहुत अच्छा बनता है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो यहाँ आप देख रहे होंगे फ्रेंड्स, मैंने सारा सामान एक जगह इकट्ठा कर लिया है। ये देखिए, तो यहाँ मैंने लिया है चावल और चना दाल, दोनों को मैंने रात भर पानी में भिगो कर छोड़ दिया था। ये बहुत अच्छे से फूल गया है। तो इसका माप मैं आपको बता रही हूँ। एक गिलास मैंने चना दाल लिया था और दो गिलास चावल, मतलब आपको चना दाल का दुगना लेना है चावल को। आप जिस चीज़ से भी माप करें तो आप दाल का दुगना लें चावल को, और दोनों को अच्छे से फूलने के लिए छोड़ दें। तो ये बहुत अच्छे से फूल गया है और मैंने इसे अच्छे से धो लिया है, साफ़ कर लिया है। और यहाँ मैंने लिया है, आप देख रहे होंगे, हरी मिर्च, लहसुन और धनिया पत्ती। तो लहसुन अगर आपको पसंद ना हो तो लहसुन ना डालें, और मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार डालें, ज़्यादा तीखा ना हो। तो सबसे पहले एक मिक्सी जार लेंगे और उसमें हमें ये चावल और दाल दोनों को डाल देना है पहले। तो मिक्सी जार आप बड़ा वाला लें, अगर ज़्यादा भर जाता है तो आप आधा आधा करके पीस लें। तो यहाँ मैंने डाल दिया, आप देख रहे होंगे पूरा आ गया इसमें। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च और लहसुन, दोनों को मैंने डाल दिया। अब नमक डालेंगे, तो नमक भी हमें ज़्यादा नहीं डालना है, धनिया पत्ती को पीसने के बाद डालना है। तो नमक को हिसाब से डालेंगे, जैसे हम नमक वाली पूड़ी बनाते हैं तो कैसे डालते हैं, थोड़ा सा, बस वैसे ही हमें डालना है। तो ये देखिए, तो नमक मैंने डाल दिया। अब इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर आधी चम्मच, ताकि इसका कलर अच्छा आए देखने में। अगर आप हल्दी पाउडर नहीं डालेंगे तो ये थोड़ा सफ़ेद टाइप का बनेगा, और हल्दी पाउडर डालेंगे तो पीला पीला कलर आएगा इसका। तो ये देखिए, मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया।
अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। एक बार शुरू में आप थोड़ा सा पानी डालें, उसके बाद आप एक बार बीच में देख लें, अगर एकदम गाढ़ा लग रहा है, पीसते नहीं बन रहा है तो आप थोड़ा सा पानी और ऐड कर लें। तो यहाँ मैं एक कटोरी पानी अभी डाल रही हूँ, आप देख रहे होंगे। अब इसको पीस लेते हैं। तो इसको हमें एकदम अच्छे से पीसना है, एकदम फाइन पीसना है इसे। तो चलिए पीस लेते हैं, ढक्कन लगा लिया मैंने और इसे अच्छे से पीस लेते हैं। इसके बाद हम गाढ़ा रहेगा तो इसमें पानी ऐड करेंगे। तो मैंने पीस लिया, ये देखिए। अब इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं पहले, फिर चेक करेंगे कि ये बैटर ठीक है या नहीं। तो मैंने निकाल लिया। अब इसमें डाल देंगे धनिया पत्ती और इसे भी अच्छे से मिक्स करना है हमें। तो धनिया पत्ती मैंने डाल दिया। अब जीरा डालेंगे। तो जीरा मैं यहाँ खड़ा डाल रही हूँ, आप चाहें तो इसे पीसते समय भी डाल सकते हैं। तो जीरा डाल दिया मैंने आधी चम्मच। अब इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपको लगे कि एकदम गाढ़ा है तो थोड़ा पानी आप ऐड कर लें, या फिर एक आप dhuska बना के पहले देख लें, अगर अच्छे से नहीं बन रहा है तो फिर पानी ऐड करें। ये थोड़ा गाढ़ा लग रहा है मुझे, इसमें थोड़ा सा पानी हम ऐड करेंगे अभी। तो मिक्सी जार में ही हम थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं और उसे अच्छे से ऐसे हिला के और पानी को डाल देते हैं। तो ये देखिए तीन चार चम्मच पानी है बस। अगर आप पतला बैटर बनाएंगे तो फिर dhuska अच्छे से नहीं बनेगा, इसलिए ना गाढ़ा होना चाहिए और ना ही ज़्यादा पतला होना चाहिए। तो मैंने डाल दिया और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप चीला बना रहे हैं इसका तो आपको पतला रखना है बैटर, और dhuska बना रहे हैं तो आपको थोड़ा गाढ़ा रखना है। तो ये अब एकदम ठीक है। अब हम गैस ऑन करके एक पैन चढ़ाएंगे और उसमें तेल डाल देंगे। तो तेल थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे। तो यहाँ आप देख रहे होंगे मैंने पैन चढ़ा दिया, तेल भी डाल दिया। अब तेल को गर्म होने देते हैं। इसके बाद हम एक बड़ी चम्मच से जो दाल निकालने वाला होता है उससे हमें एक एक करके डालना है। तो ये देखिए थोड़ा सा बैटर मैंने डाला, वो ऊपर आ गया। ये चेक करने का तरीका है। तो ऊपर आ गया मतलब तेल गर्म हो गया है। अब हम डालेंगे एक बड़ी चम्मच भर के। तो पहले डाल देते हैं, ये देखिए। और गैस को हमें मीडियम फ्लेम पे रखना है, न धीमी और न तेज़, मीडियम फ्लेम पे रखेंगे। तो यहाँ मैंने डाल दिया, आराम से डालना है ताकि तेल के छींटे ना पड़े। और डालने के बाद आप इसे छोड़ दें, ये अपने आप फूलने लग जाता है। तो आप एक पहले बना के देख लें, अगर आपको लग रहा है कि गाढ़ा है बैटर तो आप उसे थोड़ा सा पतला कर सकते हैं। और एक तरफ सेंकने के बाद जैसे थोड़ा सा फूलने लगे तो आप फिर उसे पलट दें।
तो ये पहला वाला है तो थोड़ा सा मैं इसे इस तरह से प्रेस कर रही हूँ, नहीं तो अपने आप फूल जाता है ये। तो ये देख रहे होंगे आप, ये फूलने लगा और इसी तरह इसे हमें पलट पलट के थोड़ा सा सेक लेना है, जैसे पूड़ी हम कैसे सेकते हैं वैसे ही, ताकि कच्चा ना रहे। उसके बाद स्ट्रेनर पे आप निकालते जाएं या किसी बर्तन में पेपर रख दें, उसके ऊपर निकालते जाएं, ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है वो पेपर में सूख जाए। ये देखिए, एक हमारा ये dhuska बनकर तैयार हो गया और कितने अच्छे से फूल गया है। अब ऐसे ही हमें सारे धुस्के को बना लेने हैं फ्रेंड्स। तो आप एक बार ज़रूर इसे ब्रेकफास्ट में बनाएं। I hope आपको बहुत पसंद आएगा। आप इसे चाय के साथ ऐसे भी खा सकते हैं, क्योंकि इसमें हमने नमक डाला है, धनिया पत्ती डाला है, जीरा, लहसुन, मिर्च, हर चीज़ डाला है। तो ये आप इसे ऐसे भी खाएंगे तो ये अच्छा लगेगा। तो मैंने स्ट्रेनर पे इसे रखा हुआ है ताकि तेल पूरा निकल जाए। अब दूसरा डालेंगे। तो बस इसी तरह से हमें डालते जाना है। तो दूसरा मैंने डाल दिया। अब इसे हम रख देते हैं अलग बर्तन में। तेल इसमें से पूरा निकल गया है। अब इसे भी हमें इसी तरह से पलट पलट के पका लेना है। तो आप देख रहे होंगे ये कितना जल्दी बन गया। इसे बनाना ज़्यादा कठिन नहीं है और कितने अच्छे से ये फूल रहा है। तो ये दूस-, दूसरा है हमारा। तो इसी तरह से हमें सारे बना लेने हैं। अगर आपका कढ़ाई बड़ा है तो आप दो दो भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए, तो ये दूसरा वाला भी हमारा बनकर तैयार हो गया। अब इसे भी निकाल लेंगे स्ट्रेनर पे और इसी तरह से हमें तीसरा चौथा सब हमें इसी तरह से बनाना है। तो फिर मैंने स्ट्रेनर पे रखा ताकि इसका तेल पूरा निकल जाए। अब तीसरा हम डाल देंगे इसी तरह से। और मैंने चटनी पहले से बना रखा है फ्रेंड्स। आप इसे आलू की सब्ज़ी के साथ खाएंगे तो ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। तो तीसरा मैंने डाल दिया, उसे भी इस तरह से फूलने देंगे। तो ये देखिए मैंने इतना सारा बना लिया है और ये एकदम मुलायम बना है। अगर आप माप से ही रखेंगे तो एकदम मुलायम बनेगा, कड़ा बिल्कुल भी नहीं होगा। सो फ्रेंड्स, अगर आज की मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।